सद्यू नमस्कार, जैसे जैसे एलेक्टोरल बॉंड के परत दर परत प्रश्टाचार की मामले खुल रहे हैं, वैसे वैसे देश की जनता के रोंकटे खड़े हो जा रहे हैं अभी एक तुरंद का जो एक मामला सामने आ रहा है, उसमें 14 मार्च को चुनाव आयक द्वारा जो सूचना दी गई है, जो डेटा जारी किया गया है, उसमें भारत की 35 दवा कमपनियों ने एलेक्टोरल बॉंड के माध्यम से लगबग 1000 करोड रुपए बीजेपी को दिया है जब ये कमपनिया बॉंड खरीद रही थी, तब इसमें से कम से कम साथ पर घटिया क्वालिटी की दवाओं के लिए जाच की जा रही थी, अब आप सोचिए, जो कमपनि घटिया दवाओं के लिए जाच के घिरे में है, वो बीजेपी को चंदा देती है, और चंदा कमपनिया खासी, रक्तचाब, आधिको नियंतरित करने और COVID-19 के दवरान जो रेम डेसिवर कमपनीज बनाती थी, ये कमपनिया उन में से हैं, अब आप सोचिए, कि एक तरफ कमपनिया लोगों की स्वास्त से खिलवार कर रही थी, इस तरह की दवा बना के और इस खिलवार को छुपाने के लिए, बीजेपी को इलेक्टोरल बॉंड के मध्यम से पैसे दे रही थी, अब आप खुद सोच करके देखिए, कि ये कितना बड़ा ब्रस्ताचार है, कितना बड़ा ये एक मानुविय कृत्य नहीं हो सकता, किसी के जान से खिलवार, अब आप खुद सोच सकते हैं, कोरोना में आपने किस तरह से देखा था, त्राहिमाम, त्राहिमाम मचा हुआ था, लाशे लगातार चारों और चाहा नजर डानी हैं, वहाँ पर लाशे भीची हुई थी, और इस बीच ये लोग चंदे का खेल कर रहे थे, पैसे का खेल कर रहे थे, क्या ये कुछ भी इनके आगे स्टेंड नहीं करता अगर आप इने पैसा देंगे तो यह अपने घर वालों को बेच देंगे धन्यवाद